Hello and welcome to SM Learning Curve. Admission of partner को हम आगे बढ़ाते हैं। आज हम एक नए कंसेप्ट को सीखने वाले हैं। आज से हम क्वेश्चन को किस तरह सॉल्व किया जाता है वो जर्नी स्टार्ट करने वाले हैं। तो एक बार हम रिकैप लेते हैं कि अब तक हमने क्या सीख लिया है। लेक्चर नंबर वन, हमने सबसे पहले फर्स्ट लेक्चर में समझा था कि ये Admission of Partner क्या होता है। Partner का मतलब हमने सीखा था। न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो किस तरह कैलकुलेट किया जाता है, सेक्रीफाइस रेशियो को हमने सीखा था किस तरह कैलकुलेट किया जाता है। सेकंड लेक्चर में हमने गुडविल के बारे में पढ़ा था, गुडविल क्या होता है, गुडविल को किस तरह कैलकुलेट किया जाता है, उसके दो मेथड है आपके सिलेबस में। हमने एवरेज प्रॉफिट मेथड को सीखा था। थर्ड लेक्चर में हमने सुपर प्रॉफिट मेथड को सीखा था। फोर्थ लेक्चर में हमने ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल देखा था कि गुडविल को किस तरह डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है ओल्ड Partner के बीच में। ठीक है, ये है फिफ्थ लेक्चर। आज हम सीखेंगे किस तरह क्वेश्चन सॉल्व किया जाता है, क्वेश्चन में डिफरेंट डिफरेंट जो एलिमेंट्स आते हैं उसको किस तरह टैकल किया जाता है। आ, सबसे पहले आज हम सीखेंगे कि revaluation of asset and liabilities क्या है, उसकी ट्रीटमेंट आज हम सीखेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है ये। देखिए, जब भी नया Partner फर्म में एडमिट होता है उस वक्त फर्म ऑलरेडी एग्जिस्ट होती है। ठीक है, एक रनिंग बिजनेस में वो Partner एडमिट हो रहा है, सो उस फर्म के पास कुछ असेट होंगे और कुछ Liabilities होगी। हो सकता है कि कुछ असेट की वैल्यू कम बैलेंस शीट पे रिकॉर्ड हो या फिर असेट ओवर वैल्यूड हो, उसकी वैल्यू ज्यादा रिकॉर्ड हो बैलेंस शीट पे। ठीक है, जैसे कि ये मशीनरी, मशीनरी की वैल्यू 2,90,000 बैलेंस शीट में दिखा रही है थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2019, और ये इस दिन न्यू Partner एडमिट हो रहा है। मशीनरी की जो वैल्यू है वो मार्केट में एज ऑन डेट इसकी वैल्यू 3,50,000 है। ठीक है, लेकिन कुछ ज़्यादा डेप्रिसिएशन चार्ज होने की वजह से इसकी वैल्यू कम हो गई है। फर्नीचर ओवर वैल्यूड है, फर्नीचर की जो एज ऑन डेट वैल्यू है मार्केट में वो अराउंड 1,20,000 है, मीन्स फर्नीचर ओवर वैल्यूड है। ठीक है, uh, उसी तरह ये प्रॉफिट एंड लॉस जो आपको दिख रहा है लायबिलिटी साइड पे, जो कि अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट है, ये ओल्ड Partner का प्रॉफिट है, इसे डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया है तो इसका भी एडजस्टमेंट बाकी है। यहाँ पर असेट साइड पे एक प्रॉफिट एंड लॉस दिख रहा है जो कि एक लॉस है। असेट साइड पे अगर प्रॉफिट एंड लॉस आता है तो उसका मतलब लॉस होता है, 30,000 का लॉस है जो कि प्रॉफिट, जो कि पार्टनर्स कैपिटल में डिस्ट्रीब्यूट नहीं हुआ है।
तो ये भी तो एक एडजस्टमेंट है। मीन्स असेट की कुछ वैल्यू ओवर वैल्यू है, कुछ अंडर वैल्यू है, उसी तरह लायबिलिटी में भी कुछ अंडर वैल्यू और कुछ ओवर वैल्यू होगी। तो वो सारे एडजस्टमेंट न्यू Partner के आने से पहले किए जाते हैं, ठीक है। सो उसी को कहा जाता है revaluation of asset and liabilities, ठीक है। सो हम सीखेंगे कि किस तरह एंट्री पास की जाती है, कौन सा अकाउंट इस रिवैल्यूएशन के लिए बनाया जाता है, किस तरह ये सारी एंट्रीज होती है। एंट्री पास करने के लिए कुछ की पॉइंट्स है। ये की पॉइंट्स अगर आप लोगों ने दिमाग में बिठा दिया तो एंट्रीज आपके लिए बहुत ही इजी हो जाएगी। देखिए, हर ट्रांजैक्शन में, हर ट्रांजैक्शन में आपको एक्सपेंस दिखेगा या इनकम दिखेगी या असेट दिखेगा या लायबिलिटी दिखेगी, ठीक है। इसके अलावा आ, कोई भी चीज नहीं होती कोई भी ट्रांजैक्शन में, ठीक है। एक्सपेंस होगा, इनकम, असेट एंड लायबिलिटी होगी। देखिए, एक्सपेंस हमेशा ट्रांजैक्शन में डेबिट होता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल सैलरी, सैलरी एक एक्सपेंस है, सैलरी आपने पे किया है तो सैलरी अकाउंट को डेबिट करते हैं और कैश बैंक को क्रेडिट करते हैं, सैलरी डेबिट होता है, यानी एक्सपेंस हमेशा डेबिट होता है। जब भी एक्सपेंस इंकर्ड होता है तो वो डेबिट होता है, ठीक है। उसी तरह अगर इनकम की बात की जाए तो इनकम हमेशा क्रेडिट होता है। फॉर एग्जाम्पल आपको कमीशन मिल रहा है, कमीशन आपकी इनकम है, तो आप एंट्री पास करते हो कैश और bank account debited to commission, commission को आपने क्रेडिट किया। असेट की अगर बात करते हैं तो असेट हमेशा डेबिट होता है। जैसे कि आपने फर्नीचर खरीदा, फर्नीचर एक असेट है, तो आप एंट्री पास करते हो furniture account debited to cash bank account, ठीक है, फर्नीचर को हमने डेबिट किया, ठीक है। अगर लायबिलिटी की बात करें तो लायबिलिटी हमेशा क्रेडिट होती है, ठीक है। सो नॉर्मली ये जो आइटम्स है जो ट्रांजैक्शन में आते हैं उनके साथ ये जो साइन है वो एसोसिएट होती है। एक्सपेंस को डेबिट होता है, इनकम क्रेडिट होती है, असेट डेबिट होता है, लायबिलिटी क्रेडिट होती है। ओके, एक पॉइंट अब नोट कीजिए, ठीक है। जैसे कि कोई अकाउंट है जिसका नेचर डेबिट वाला है, फॉर एग्जाम्पल असेट, तो असेट का नेचर डेबिट है, उस अकाउंट में मैंने एक डेबिट की एंट्री, एडिशनल एंट्री पास की, तो उस अकाउंट का जो बैलेंस है ना वो बढ़ जाएगा। डेबिट अगर है, एक और डेबिट देंगे तो उससे बैलेंस बढ़ जाएगा, ठीक है। अगर उस अकाउंट का बैलेंस डेबिट है, जैसे असेट है, हमने क्रेडिट की एंट्री पास की तो बैलेंस कम हो जाएगा, ठीक है, उस अकाउंट का बैलेंस कम हो जाएगा। ओके।
आ, कोई अकाउंट है जो क्रेडिट का नेचर है, जैसे कि Liability, Liability में हमेशा क्रेडिट होता है, उस अकाउंट में हमने डेबिट की एंट्री पास किए है तो उसका जो रिजल्ट होता है ना वो माइनस वाला इफेक्ट होता है, मीन्स उसका बैलेंस कम हो जाता है। अगर अकाउंट क्रेडिट का नेचर है और उस पे हमने क्रेडिट की एंट्री पास की है तो आपका जो बैलेंस है वो बढ़ जाएगा। तो अब मैं समझाता हूँ ये मैंने क्यों लिखा है, ठीक है। देखिए जैसे ये मशीनरी, मशीनरी की वैल्यू 2,90,000 है और हमें इसकी वैल्यू को बढ़ाना है, रीवैल्यूएशन में इसकी वैल्यू को बढ़ाना है, तब हम क्या करेंगे, हम डेबिट करेंगे असेट को, तभी उसकी वैल्यू बढ़ेगी, ठीक है। रीवैल्यूएशन के टाइम असेट की वैल्यू को हम डेबिट करेंगे, ठीक है। आइए, अ, देखते हैं, हम पढ़ रहे हैं revaluation of asset and liability. अगर आपको कुछ एडजस्टमेंट है जिसमें वैल्यू, असेट की वैल्यू को बढ़ाना है या फिर असेट जो रिकॉर्ड नहीं है उसको रिकॉर्ड करना है, ये एक एडजस्टमेंट है, तो आप क्या एंट्री पास करेंगे? आपकी एंट्री होगी assets account debited to revaluation account, ठीक है। देखिए असेट की वैल्यू को बढ़ाना होगा, मैंने बताया था डेबिट को एक और डेबिट देंगे तभी तो उसका बैलेंस बढ़ेगा, तो हम एक और डेबिट देंगे, तो असेट को हमने डेबिट दिया। क्रेडिट हम देंगे रीवैल्यूएशन अकाउंट को या फिर ProfitandLossAdjustmentAccount को। ये एक टेम्परेरी अकाउंट है जो कि सिर्फ एडजस्टमेंट के लिए, अ, बनाया जाता है, इसे बाद में क्लोज करना होता है, ठीक है, हम वो भी सीखेंगे। तो फर्स्ट हमने इफेक्ट देखा कि जब भी असेट की वैल्यू को बढ़ाना है या फिर अनरिकॉर्डेड असेट को, अ, रिकॉर्ड करना है तो हम एंट्री करेंगे asset account debited to revaluation account, ठीक है। अ, सेकंड हम देखते हैं DecreaseinthevalueofAssets। अगर वैल्यू, अगर असेट की वैल्यू को कम करना है तो जैसे ये असेट है जो डेबिट है जिसका नेचर है, अब हमें उसकी वैल्यू को कम करना है तो हमें क्रेडिट करना पड़ेगा, असेट को क्रेडिट करना पड़ेगा, ठीक है। एंट्री आएगी, असेट क्रेडिट होगा और डेबिट होगा रीवैल्यूएशन अकाउंट या फिर ProfitandLossAdjustmentAccount, ठीक है। देखिए फर्स्ट जो एंट्री है उससे असेट की वैल्यू बढ़ रही है, ये प्रॉफिट का इफेक्ट होता है, ये एंट्री प्रॉफिट का इफेक्ट। देखिए वैल्यू बढ़ रही है, असेट की वैल्यू बढ़ रही है, मींस फर्म को प्रॉफिट हो रहा है। असेट की वैल्यू अगर कम हो रही है ना तो फर्म को लॉस हो रहा है, ठीक है। तो ये दो एंट्री आपको समझ में आ गई। अब हम क्या करते हैं कि हम रीवैल्यूएशन अकाउंट में ये दो एंट्री को पोस्ट करते हैं। ये है रीवैल्यूएशन अकाउंट, ठीक है। देखिए रीवैल्यूएशन अकाउंट, ये है डेबिट साइड और ये है credit side. Okay, credit side पे प्रॉफिट की एंट्री आएगी, ठीक है। क्रेडिट साइड पे अगर प्रॉफिट हो रहा है, जैसे कि असेट की वैल्यू बढ़ गई है, तो वो यहाँ आएगी, और डेबिट साइड पे जो एंट्री आएगी वो लॉस का इफेक्ट होगा, जैसे असेट की वैल्यू कम हो गई जिससे लॉस होगा तो वो यहाँ रिकॉर्ड होगी। देखिए फर्स्ट एंट्री को हम पोस्ट करते हैं। फर्स्ट एंट्री में असेट को डेबिट किया है, रीवैल्यूएशन को क्रेडिट किया है। हम रीवैल्यूएशन के क्रेडिट साइड पे लिखेंगे बाय असेट अकाउंट, ठीक है। सो हम लिखेंगे बाय असेट अकाउंट, ठीक है। हमें असेट की वैल्यू बढ़ गई है जिससे प्रॉफिट हुआ है, तो हम क्रेडिट साइड पे लिख रहे हैं प्रॉफिट हुआ है हमें, ठीक है। सेकेंड एंट्री पे आते हैं। सेकेंड एंट्री में decreasing the value of asset हुआ है। सेकेंड एंट्री में असेट की वैल्यू डिक्रीज हुई है। हमने एंट्री की revaluation account debited to asset account, तो रीवैल्यूएशन के डेबिट साइड पे हम लिखेंगे, ठीक है, to asset account decrease in asset, तो असेट की वैल्यू कम हो गई, डेबिट साइड पे रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है। थर्ड एडजस्टमेंट हम देखते हैं, IncreaseinthevaluofLiability और क्रिएटिंग न्यू लायबिलिटी, ठीक है। हो सकता है कि आपकी जो बैलेंस शीट है उसमें जो लायबिलिटी दिखा रही है, ठीक है, वो कम है, ठीक है, हमें लायबिलिटी को बढ़ाना है। सो क्या एडजस्टमेंट है, increasing the value of liability या क्रिएटिंग न्यू लायबिलिटी। तब ऐसी सिचुएशन में फर्म को लॉस होगा, अगर हम लायबिलिटी बढ़ा रहे हैं, लॉस होगा मींस रीवैल्यूएशन डेबिट होगा। तो एंट्री देखते हैं, revaluation account debited oblique profit and loss account to liabilities account. आइए की पॉइंट पे आते हैं। देखिए लायबिलिटी का नेचर क्रेडिट का है, ठीक है, हमें लायबिलिटी को बढ़ाना है, ठीक है, हमें लायबिलिटी को बढ़ाना है तो हमें लायबिलिटी को क्रेडिट करना होगा, ठीक है। हमने वही एंट्री पास की, लायबिलिटी को क्रेडिट किया है और डेबिट किया है रीवैल्यूएशन को। ये एंट्री से फर्म को लॉस होगा। आइए इस एंट्री को हम पोस्ट करते हैं। रीवैल्यूएशन के डेबिट साइड पे हम टू लायबिलिटी लिखेंगे, okay, to liability account, okay, increase in liability, जो भी लायबिलिटी की वैल्यू है वो बढ़ गई, इससे फर्म को लॉस होगा। नेक्स्ट एडजस्टमेंट देखते हैं, decreasing the value of liability. Liability की वैल्यू को हमको कम कराना है। हो सकता है कि आपकी जो बैलेंस शीट में जो लायबिलिटी दिख रही है वो ओवर वैल्यूड है, तो उसको कम करना है। लायबिलिटी जब कम होती है ना तो फर्म को प्रॉफिट होता है, ठीक है, फर्म को प्रॉफिट होता है, तो रीवैल्यूएशन के क्रेडिट साइड पे हमें लिखना होगा, ठीक है, रीवैल्यूएशन को हम क्रेडिट करेंगे। एंट्री देखते हैं, Liability account debited to revaluation account, ठीक है, रिवैल्यूएशन को क्रेडिट हुआ है। की पॉइंट पे आते हैं, देखिए लायबिलिटी को हमको कम करना है, कम करना है मीन्स लायबिलिटी को कम करना है, तो हम डेबिट करेंगे लायबिलिटी को, तो एंट्री आएगी liability account debited to revaluation account. Post करते हैं हम इस एंट्री को, तो रीवैल्यूएशन के क्रेडिट साइड पे आएगा by liability, decrease in liability, इससे आपको प्रॉफिट होगा, फर्म को प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो ये यही सारे एडजस्टमेंट आपको रीवैल्यूएशन में पास करने होंगे, ठीक है। ये इसी तरह रीवैल्यूएशन अकाउंट बनेगा। ओके, तो अब हम रीवैल्यूएशन अकाउंट को क्लोज करेंगे, सारी जो एडजस्टमेंट एंट्री हो जाएगी उसके बाद रीवैल्यूएशन अकाउंट को क्लोज करना है, ठीक है। नेट इफेक्ट इधर नेट प्रॉफिट हो सकता है या फिर लॉस हो सकता है। कब प्रॉफिट होगा? जब ये क्रेडिट साइड बड़ी है डेबिट साइड से, तो जो बैलेंस है वो आपको यहां पर दिखेगा, ये होगा आपका प्रॉफिट, रीवैल्यूएशन का प्रॉफिट। प्रॉफिट को हम ट्रांसफर करेंगे ओल्ड पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में, उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में, ठीक है। जैसे ये प्रॉफिट हो गया है, ओके, क्रेडिट साइड बड़ी है डेबिट साइड छोटी है, तो ये जो डिफरेंस आ गया है ये प्रॉफिट है, हमने हमें उससे ओल्ड पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में, या फिर अगर हम फिक्स कैपिटल मेथड फॉलो कर रहे हैं तब आ, हम करंट अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे, तो एंट्री आएगी revaluation account debited to partners capital या पार्टनर्स करंट अकाउंट, ठीक है। एडजस्टमेंट देखते हैं हम, transfer profit on revaluation account, okay, entry आएगी रिवैल्यूएशन और रिवैल्यूएशन अकाउंट या profit and loss adjustment account to partners capital और करंट अकाउंट। देखिए ये है प्रॉफिट ऑन रिवैल्यूएशन, ओके। हो सकता है आपको लॉस भी आए। कब लॉस आएगा? जब डेबिट साइड क्रेडिट साइड से बड़ी है तब लॉस आएगा, है ना। तो लॉस को भी तो ओल्ड पार्टनर्स के कैपिटल में एडजस्ट करना होगा, तब एंट्री आएगी partners capital oblique current account to revaluation account, ठीक है। Transfer loss on revaluation, entry होगी पार्टनर्स कैपिटल और current account to revaluation oblique profit and loss adjustment account, being loss on revaluation transfer to capital account, ठीक है। तो ये है लॉस की एंट्री, ये है प्रॉफिट की एंट्री, ओके।
और इस तरह आपका Revaluation Account Account क्लोज होगा। ठीक है, क्लियर है? तो की पॉइंट हमने समझ लिया है कि किस तरह एंट्री को पास किया जाता है। एंट्री पास करते वक्त हमें उस आइटम के नेचर को हमें देखना होगा। असेट है तो डेबिट होगा, लायबिलिटी है तो क्रेडिट होगा। उसके बाद हमें ये देखना होगा कि असेट की वैल्यू को अगर हमें बढ़ाना है, ठीक है, रीवैल्यूएशन में अगर असेट की वैल्यू को बढ़ाना है तो हम असेट को डेबिट करेंगे, और अगर असेट की वैल्यू को अगर कम करना है तो हम एंट्री में असेट की वैल्यू को क्रेडिट करेंगे। उसी तरह लायबिलिटी बढ़ाना है तो क्रेडिट करेंगे और कम करना है तो डेबिट करेंगे। ये सारी एडजस्टमेंट की एंट्रीज है। ठीक है, तो नॉर्मली हम जब Admission of Partner का क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो ये एडजस्टमेंट एंट्री हमें करनी होती है। ठीक है, हम इस पे प्रॉपर क्वेश्चन भी करेंगे, तो फिलहाल आप इसे नोट कीजिए और इस कंसेप्ट को अच्छे से याद कर लीजिए। फिलहाल मैं इस लेक्चर को यहीं स्टॉप करता हूं। नेक्स्ट लेक्चर में कुछ नई बातों को हम सीखेंगे। Till then, bye and take care.